नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है NewsroomPost में। rahulgandhi इन दिनों अमेरिका के दौरे पर हैं। इस दौरान rahulgandhi के काफ़ी ऐसे बयान सामने आए हैं जिससे भारत की राजनीति गर्मा गई है। हाल ही में न्यूयॉर्क के hudson यूनिवर्सिटी के उनकी एक बैठक की तस्वीर साझा की है। उनके बगल में एक महिला बैठी हुई दिख रही है। अब सारी बात यहीं से शुरू होती है कि आखिरकार ये महिला कौन है और इसका क्या कनेक्शन है rahulgandhi से। आपको बता दें कि ये महिला sunita vishwanath है, हिंदू फॉर ह्यूमन राइट नामक संगठन की सह संस्थापक, जो समय समय पर हिंदुओं के नाम पर हिंदुओं के खिलाफ झूठ और प्रोपेगेंडा फैलाने और हिंदू बनाम हिंदुत्व के नैरेटिव को चलाकर लोगों को भ्रमित करने का काम ये संगठन कर रही है। वहीं दूसरी ओर खुद को sunita vishwanath हिंदू देवी देवताओं के ऊपर आपत्तिजनक चीज़ें लिखकर और बोल चुकी हैं, जैसे महादेव की चिलम फूकती तस्वीर लगाकर उन्होंने यहाँ तक कहा था कि हिंदुओं में शराब, सिगरेट और मांस कुछ निषेध नहीं है, देवताओं को ये सभी चीज़ें चढ़ती है। sunita vishwanath हिंदुओं के खिलाफ ही नहीं बल्कि इनके तार देश विरोधी ताकतों से भी जुड़े देखे जा सकते हैं। इनके संबंध प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष भारत विरोधी इस्लामी संगठन जमात ISI से भी है। सुनीता भारतीय अमेरिकी मुस्लिम परिषद यानी IAMC जैसे इस्लामी संगठनों के साथ कई कार्यक्रमों की मेज़बानी भी करती नजर आई है। और साथ ही उनकी एक संस्था विमेन फॉर अफगान वुमेन की funding anti India George Soros की ओपन सोसाइटी फाउंडेशन से आती है। अब सोचने वाली बात यह कि हिंदुओं और भारत के लिए इतनी नफरत रखने वाले लोग आखिरकार rahulgandhi के इतने करीब कैसे हैं? क्या यही rahulgandhi के नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान है? अभी के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए NewsroomPost.